C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है श्रिंखला, विज्ञान गीत साथियो, इस श्रिंखला में आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं जल गया सलफर साथियो, आपने धातुओं व अधातुओं के विशय में जरूर सुना होगा क्या किसी अधातु का नाम आपके दिमाग में आ रहा है आईए, आज इस गीत के माध्यम से जाने कि सलफर, जो की एक अधातु है, उसे वायू में जलाने पर क्या होता है और जलने पर बने पदार्थ की फ्रिकृती कैसी होती है आओ भाई, आओ, क्यों भाई, क्यों अरे आओ भाई, आओ, क्यों भाई, क्यों आओ देखो, करके देखो, हाथ में पकड़ो, चमच चमच? हाँ, उदहन चमच डालो उसमें सलफर पाउडर, जला के देखो सलफर क्या कुछ बदला, क्या कुछ बदला धूआ उठा, जी, धूआ उठा जोर जोर से धूआ उठा, सलफर के जलने से देखो, कितना जोर का धूआ उठा मत जाने दो, मत जाने दो, धूए को पकड़ो, मत जाने दो हाँ, चमच को लेकर परतन में धूए को इसमें आ जाने दो, धक दो जल्दी, धक दो जल्दी धुए को पकड़ो ठक दो जल्दी भर गया देखो धुए से बर पन भर गया देखो क्या करना है क्या करना है धुए का इसमें क्या करना है पानी डालो इसमें जल्दी धुए को पानी में घुलना है घुल गया देखो, घुल गया देखो, हुआ तो इसमें घुल गया देखो घुल के बना क्या, घुल के बना क्या आओ चांचे, लिटमस लेकर डाल दिया है, डाल दिया है लिटमस पत्रों को डाल दिया है लाल हुआ है, लाल हुआ है, मीला लिटमस लाल हुआ है करके देखा करके देखो समझ गए हम क्या होता है साथियो इस गीत के माध्यम से आपने जाना कि सल्फर जोकी अधातु है किस प्रकार हवा में जलकर अमलीय ओक्साइड बनाता है आप भी करके देख सकते हैं पर ध्यान रहे सल्फर को हाथ से नाचुएं यह त्वचा के लिए हानिकारक है साथ ही धुएं को काच के बरतन में इकठा करें ताकि आप उसे दूर से देख सकें और ये भी याद रखें कि धुआ श्वास के साथ अंदर ना जाने पाए साथियों आपके जहन में ये प्रश्ण अवश्य आ रहा होगा कि क्या सभी अधातुओं के अक्साइड प्रकृती में अमलीय होते हैं पता लगाने की कोशिश कीजिए अभी आप सुन रहे थे ये गीत विशे संयोजन वाचन एवं आलेक, डॉक्टर रुची वर्मा संगीत हर्भजन सिंग, गायन स्वर, अनुजा विसारिया, विनीत और बच्चे भन्यंकन, बटिलैंग लिंग्डो, निर्मार सहयोग, मयंक थपलियाल निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन यह कारेक्रम CIET-NCERT नई दिल्ली द्वारा प्रस्तूत किया गया